तो फाइनली दोस्तों हमें जिस चीज का इंतिजार था वो चीज आ चुका है और हम अर्थम लोगों को पहले वाले वीडियो भी देखके मालूम चल गया होगा कि मैं क्या गरने वाला हूँ तो फाइनली दिखाते हैं दिखाने के बारी है तो यह रहा आपके सामने दास प्य इस पर बगसिंग करेंगे और देखेंगे इसमेजे qa चाहाँ मॉकसिं कर दे जाभाना कर करने से पले मैं कुछ चीज़ी बता देना चाहता हूँ इसके बारे में यह ब्रैंड निएंद भी नहीं यह वीच का है क्या हो सकता है सोचो इमांग में आरा है कुछ ने यह ता इसलिए उठालिया रिफर्वेज जब डालब यह है कि किसी ने मंगाया होगा एंड उसको उन बॉक्स किया और अगरा अगरा फिर जो जिए अच्छी नहीं लगे होगी या फिर जो भॉक्स होता है ना वो इस मुझ पर दिया होगा तो जो ऑक्राइ जयाती रहती है तो जो नो कर देती है पर के कुछ देती है ठीख इधा है lagi और के या पिपनिन बेंटा सब्सक्राइब कोड़ी कोइन मिली यह एक बाएंटी नहीं गता है तो कोई व्रास बाएंटी नहीं है तो चलो इंतिजार खतम करते हैं इसका फटाइक से उन्बॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि हमको कैसा मिला है काभी-कभी ना थोड़ा लग अच्छा होता है न तो ब्रैंड न्यू भी मिल जाता है देखने में जिसमें नो इसक्रेचेश कुछ भी नी रहते हैं तो थोड टेप लगा करका थे लोगों ने इसको खोलते हैं और यह मतलम यह भी ने निकल पारहा है पता नहीं अंदर से चिपक गया इसको अलग करेंगा मैंने पहले भी निकाल लें की कोजिस करी थी तो आपको ऐसे खोलके निकालना पड़ेगा तो सब सब्से पहले मिलता है यह वा क्यां कि मैंने इसमे गाती दुन खोले चुटर में जरूए फिर श सब्सेंने थे प्लेइर के घ। तो यह इसमें था वो भी मैंने रिडिम कर लिया है अब आज आते हैं इसके अंदर तो एक SDMI केबल यह रहा और यहां पर यह पावर कॉट दीख रहा है इसका पावर कॉट केबल इसको अलग रखते हैं और इसके बाद यह सब्सक्राओं कि यह अब ही तक नहीं खोली है तो यह इसका elkaar का जाले हो तो अब इसको 7डवार कैसे करते विले के अरफ करें गया तो यह रहा एक को फ़्करें था डइनोर अक्रशन को सब्सक्राचों को हुआ क ствол केंगे हैं तो यह रहा है इसको रख स्टेंड जिसपे उसको रखा जाएगा किरा अभी निखाल के दिखा ले तो तो यह रहा अब इसको सेट अप कैसे करते मैंने अब तो किया नहीं है इसको करें गे इस बार क्योंकि टेस्टिंग टाइम मैंने नहीं किया था इस पर करेंगा तो यह रहा इसको रख्यू रहा हुए तान बहार रखता हूँ और इसका यह रहा भाई काई सेका नहीं है थो किस क्राइच नहीं है कोई कुछ नहीं है कोई कुछ नहीं है अगर बाकी चीजे भी देखे जाए तो फाइन है तो मदल इस दूब ब्रेंड नीवी समझो इसको कहीं सभी कुछ भी इसक्रेच नहीं है तो मैंने दिखा दिया अब चलो चलते हैं में बढ़ते हैं में पार्ट के तरफ तरफ इसको लिटाके निकालना पड़ेगा तो यह रहा है और में पैट इसका भाई यह देखरो यह अन्डे वाला कड़ आता है ना बॉक्स जिसमें रखे जाते हूं वही है इसको निकालना पड़ा मुस्किल है यार यह स्लिपरी भी नहीं है कि नाराम से निकालनी या खीच करना बहुत करने पड़ती है यह हलका तो है नहीं बार है और इसको भी अटाता है अगा है अगा है अगा है तो बाई यह रहा हमारा जबी फर्विजडी कहो लेकिंग फूर यह किसी नए सक्टम नहीं है तो इसको हम भाठाते हैं वाइं काफी वर्जण ने सके अंदर मतलब हलका मत लेना इसको समझना बहले यह चोटा दिखने में है पर वर्जण इसके अंदर बहुत ज्यादा है तो मैं थोड़ा से जूम करके दिखाता हूं जैसे इस पर थोड़ी बहुत दूलें तो ऐसे करीब से देखो कोई स्क्राइच नहीं दिखेंगे थोड़े जो निसान होंगे ना वह मेरे मुली होगी है निसान है फिलाल देखो उपर से देखो कहीं भी क्लियर दिख रहा है और यह आपका प्लेस्टेशन का लोगो बाकी बॉक्स होगर अब एकदम नीट एंड क्लीन है कई से भी कोई स्क्रैच नहीं आया हो है तो यह रहा है इसका तो अब इसको अमना सेट अप करते हैं यहां पर चला के आपको दिखाते हैं तो अब बार यह दिखते हैं इसको चालू करके मैंने सब कुछ इसका कर दिया है तो अब इसको आन करके देखते हैं तो कुछ इसा तो मैंने अभी इसको उस पर रिकॉर्ड कर रहा हूँ ताकि मैं इसकी आवाज हो गए अभी सुना पाऊं क्योंकि ऐसे कोई मैंने वो नहीं कर रहता है बुड़ा हूं थेटर हो गए रहा है लेकिन टीवी पर साउंड तो आ जाता है बहुत अच्छा से है तो मैंने ऑल्रेड़ी से यह इसका और मैंने अपना एकाउन भी लॉकिन कर लिया था तो यह सब नॉर्मल चीजह है कि अपने कंट्रोल्यर को सेटब कैसे करते हैं उसके साथ मैंने औल्रेडी कर रखा है और मैंने यह पीफा इसके अंदर डाला था तो वह आप देख सकते ह तो अभी गर देखु ना तो यह इसके अंदर जो गेम है यह वाला एस्टो प्लेयरूम यह इसके साथ ही आता है तो इसको मतलब इसमें प्री-इंस्टॉल रहता है तो इसको अब खेल सकते हैं तो मैं तो इसको आप खेल के देखते न तो इसके अंदर क्या है DualSense जो controller है इसके अंदर haptic effect हो गए रहा है तो सब इसी game के अंदर feel कर सकतो जो इसके डॉल सेंस वाले haptic effect हो गए रहा है वो सारे games में अब लेबल नहीं है कि आप सारे games में उसको feel कर सको पर इसके साथ कर सकते हैं जो gyro गयराया सब इसके साथ feel होता है इस game के साथ बाकी अभी किसी game में तो देखा पता नहीं अब खेलूँआ तो वही मालूम चलेगा नहाँ इस तो मालूम नहीं चलने वाला है फिलाल इस game के साथ यह बहुत जबर जबर्जस्ट बाइबरेट हो करा करता है बहुत मतलब जो full जो मज़े है ना PS5 को वो इसी से आते हैं इसी game में मतलब मज़े ले पाते हैं अब वो तो मैं सिर्फ मैं ही feel कर पा रहा हूँ कि अजाए और मैं आपको सुना पाऊं के अंदर से में साउंड आता है जैसा भी fan का साउंड रहा है ना साउंड रहा हुग को हलका साउंड आ रहा हुगा कंट्रोलर के अंदर मैं पता नी इसको साइध ओफ किया जा सकता है इसमें speaker दे रखा है controller के अंदर, में भी महाद में setting के अंदर जाकर बंद कर दूंगा, और यहे ऐसे privacy में यह रहा हुए माइक, यह रा माइक, और इस के अंदर headphone भी अपने में connect कर सकतो, तो बाइद वोए वो PC से connect रहता तो जादा बनिया है तो यह आप देख सकतो, चलो आप दूसरे इसके अंदर सीटी इंसर्ट करके भी देख लेते हैं यह मेरे बास अभी गॉड़ अफ वार का प्यर्स फोर वाला है सीटी मैंने पहले ही मंगाया था अपने देखा होगा मैंने के अंबोक्सिंग पहले ही मतलब दिखा दी थी आपको आपको में अभी इसके short कर दे द दे थाओ कि उसको ऐसे लगाति है इसका अंदर मैंने पहले data wala cd से पहले ही सब कुछ स्टोर कर लिया है बस कुछ नहीं करना है डारेक्ट वले करना है तो अभी आप यह देख सकतो इसका quality कैसी दिखती है मतलब बहुत ही जबर जस दिखती है मैं तो भाई यह ग्राफिक्स के मामले में सोचो भी God of War जैसी गेम तो भाई क्या ही दिखती है तो मैं आज इसका gameplay करने माला हूँ I hope कि unboxing video एक दिन बाद आएगी by the way क्योंकि मैं आज gameplay करूँगा एक दिन बाद आएगी unboxing तो इसकी quality अब देख सकते हो मतलब क्या ही graphics दिखते हैं मतलब क्या ही दिखते हैं God of War अपका favorite game है भाई मैंने first part खेला हुआ है first part नहीं बोलूँगा God of War 4 बोल सकते है उसको वो भाई तो उसको ख़दम किया भाई बहुत ही जबरजस्त थी वो तो उसको तो मैंने PC पर ही खेला था लेकिन आवज हम यह खेलेंगे इसको अपने PS पर वो खेलेंगा इक लगी वो रहेगा तो अभी क्या ना इसके अंदर बहुत सारे फादे हैं बाई दोवे अभी मैं जो भी गेम साइंगे PS वाली आएंगे कोसिस करूंगा मैं क्यूंकि बहुत सारे अभी वो गया चाहे आपका God of War दो खेलूगा इसमें टाइम लगेगा इस पर सोच रहो Spider-Man 2 भी खेल सकते हैं मजा आएगा काफी मजा आएगा और इसके अंदर और भी चीज़े करी जा सकती है क्योंकि इसके अंदर तो पैरेसी कर नहीं सकते चाहिस तरह की चीज़े होती नहीं पीसी में बहुत इजली हो जाती है तो इसके अंदर यह सारे उप्संस नहीं है तो और क्या किते हैं इसके सीडी समगा गई खेलने पड़ेंगे तो सीडी बेच भी सकते हैं आप सोच बोल सकते हो कि मैं डिजिटल एडिशन भी ले सकता था पर डिजिटल एडिशन लेने का मतलब यह कि सब खरीदना ही पड़ेगा या फिर इसके खुद के पास आते हैं जो प्लेस्टेशन प्लस साइध बोलते हैं तो वो भी पास बहुत महेंगे होते हैं तो उसको भी अगर लिया जाया है तो काफी अच्छा खासा उसमें गेम्स मिल जाती हैं बहुत सारी तो वह भी ले लेंगे क्योंकि हर बाद cd तो अबलेबल होगी नहीं क्योंकि पुरानी जो कि उनको इस पे इसके ग्रॉफिस के साथ अगर जो मतलब मैं फील करना चाहूंगा तो भी देखेंगे बाद में हम भी ले लेंगे प्लेस्टेशन प्लस का मेंबर से भी जिससे मैं बाकी गेमस भी खेल सकूँ और मैं अपने स्ट्रीम पे जरूर दिखाऊंगा तो अब बात कर लेते हैं रिफर्विस के इसका प्राइस हो गया है के बारा में और नयमें क्या प्राइस है नयमें 59K है आसपास है आपको पड़ेगा अभी अगर आप देखो उल्लाइन इस्टोर पे तो मैंने कार्ड लगा दिया तो 42 के 42 का पड़ा तो यह मेरे को बेन्फित हो गए बाकी अगर देखो ना किर्केड वाला वर्जन में था तो सेम ही रेट में आ रहा था यह एक ही बचा हुआ था तो भाई मैंने चटक लिया क्यूंकि अगर मैं सेकेंड भी खरीदने जाता तो 38 के असपास पड़ता वो जो कि मैंने बाकी जैसे गेम लूट है और गेम नेशन करके है वहाँ पर मैंने देखा था वहाँ तो तुरंद लोग खरीद भी लेते हैं बाइद वे सेकेंड हैंड भी सेकेंड हैंड के लिए भी लोग उतम दिवान है कि बाइंको कैसे भी मिल ज पर लिस्ट होती है वहाँ पर तुरंद भिख जाती है अब इसके कहाते है स्लीम वर्जन भी आ चुका है मारकेट के अंदर पर महा है थीक है सलीम वाला भी सही है और इसके बाद अब आगे तो भी आने ही वाला है इसका प्रु वर्जन आएगा तो वह देखो क्या होता है तो अभी पता नहीं है उसके बारे में कुछ तो अभी सलीम और प्रो वर्जन आने वाले हैं तो फिलाल हमारा काम इसी से चल जागा देखा जागा भविस्ते में कुछ होगा तो और जाइड सी बात है क्यों है क्योंकि जीटीयसिक्स नेक्स्ट यर आईगी है आईगी तो एक कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है तो आपको पता चल गया होगा कि रिफार्बेश में कैसे पोड़क्त मिलता है मतलब ऐसा नहीं है कि एकदम बेकार मिलेगा कुछ ना तो कुछ रहता ही है 19 बेस होता रहता है उसके वाज़े से ब्लोग यार रिटर्न कर देते तो आप आप देख सकते हो मेरे को तो मेंटेन मिला एकदम समझो कि न्यू ही लू है काईसे भी पुरान नहीं बस वरांटी वाला सीन है तो वह भी चल जाता है इतना जल्दी हराम नहीं होता है यह बहुत सही है तो यह चल रहा है अपी फिला तो चलो यार गैस फिलाल लाज के तो आ सकते हो आप भी देखने के लिए तो फिलाल के लिए बस इतना ही थैंको फर वाचिंग अगर वीडियो अच्छी लोगी हो तो प्लिस लाइक कर देना और इस तरह के कंटेंट देखने के लिए प्लिस चैनलो को सब्सक्राइब चरूर कर लेना तो तक लिए बाई-बा सब्रेखने के लिए सब्सक्राइब कर लिए झालो को सब्सक्राइब बाई-बाचर अब working धानी हो फिलो जाइब बागर ओस फिलामट